बॉलीवुड एक्टर राजकुमार राव एक बार फिर से बड़े पर्दे पर अपनी एक्टिंग से सभी के होश उड़ाने वाले हैं। इन दिनों वो अपनी अपकमिंग फिल्म श्रीकांत को लेकर काफ़ी चर्चा में बने हुए हैं, जो श्रीकांत बोला की बायोपिक मूवी है। इसी बीच अब फिल्म का ट्रेलर रिलीज कर दिया गया है, जो आपके होश उड़ा देंगे। ट्रेलर में देखा जा सकता है कि राजकुमार राव एक विजुअली चैलेंज व्यक्ति का किरदार निभा रहे हैं, जो बचपन से ही देख नहीं सकता। वो भले ही देख नहीं सकता, लेकिन उसके सपने काफ़ी बड़े हैं। श्रीकांत पढ़ाई लिखाई में काफ़ी होशियार होता है, लेकिन नेत्रहीन होने की वजह से उसे कई सारी दिक्कतों का सामना करना पड़ता है। बारहवीं क्लास में उसे अंठानवे परसेंट नंबर आते हैं। इसके बाद वो आगे साइंस की पढ़ाई करना चाहते हैं, लेकिन उसे आगे की पढ़ाई करने की इजाज़त नहीं होती है, क्योंकि वो दिव्यांग होते हैं। ऐसे में श्रीकांत ठान लेते हैं कि वो अब इंडियन एजुकेशन सिस्टम के खिलाफ आवाज़ उठाएंगे और केस करेंगे। इसके अलावा ट्रेलर में और भी कई सीन दिखाए गए हैं, जहां दिव्यांग लोगों की मुश्किलों को दिखाया गया है। ट्रेलर पर कमेंट्स की बाढ़ आ गई है। राजकुमार राव के शानदार अभिनय की जमकर तारीफें हो रही है। आपको बता दें कि फिल्म में राजकुमार राव के अलावा ज्योतिका, अलाया एफ और शरद केलकर अहम किरदार में नजर आएंगे। आपको बता दें कि ये फिल्म इसी साल 10 मई 2024 को ही सिनेमा घरों में रिलीज होने जा रही है।
आपको बता दें कि फिल्म में विजुअली चैलेंज उद्योगपति श्रीकांत बोला की कहानी दिखाई गई है। उन्हें साइंस में काफ़ी दिलचस्पी थी। एमआईटी से मैनेजमेंट साइंस की डिग्री हासिल करने के बाद श्रीकांत एक ऐसे इंडस्ट्री की स्थापना किए थे जहां उनके जैसे लोगों को रोजगार मिल सके। वहीं खास बात बता दें कि उनके इस स्टार्टअप में सबसे पहला इन्वेस्टमेंट राष्ट्रपति एपीजे अब्दुल कलाम ने किए थे। तो आप लोग comment करके बताइए कि आप लोग श्रीकांत मूवी के ट्रेलर को देखे या फिर नहीं देखे, और अगर देखे तो आप लोगों को श्रीकांत मूवी का ट्रेलर कैसा लगा। और आप लोग ये भी comment करके बताइए कि आप लोग श्रीकांत मूवी के लिए कितना ज़्यादा एक्साइटेड हैं।
तो चलिए अब हम आप लोगों से विदा लेना चाहते हैं। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन घंटे को प्रेस कर दीजिएगा और हमसे जुड़े रहने के लिए इंस्टाग्राम को भी फॉलो कर लीजिएगा, लिंक डिस्क्रिप्शन में है।